आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हमारा आज का प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से किस एक ने वर्ष 2008 में आधुनिक बहुदलीय लोकतांत्रिक व्यवस्था का अनुसरण करने तथा न्यायपालिका और विधायिका को और अधिक शक्ति देने के उद्देश्य से नया संविधान अंगीकार किया है? आपके आपके चार विकल्प हैं दोस्तों। यहाँ पर जो पहला विकल्प है वह है जापान, दूसरा विकल्प है भूटान, तीसरा विकल्प है मालदीव और आपका जो चौथा विकल्प है वह है सिंगापुर। तो दोस्तों आइए देखते हैं यहाँ पर कि कौन सा विकल्प होगा जो हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों अगर हम बात करें वर्ष वर्ष 2008 में भूटान का भूटान का संविधान भूटान का संविधान लागू हुआ, भूटान का संविधान लागू हुआ। इस संविधान के अनुसार इस संविधान के अनुसार इस संविधान के अनुसार शासक को इस संविधान के अनुसार शासक को राष्ट्राध्यक्ष बनाया गया, राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्राध्यक्ष बनाया गया बनाया गया और संसद का गठन किया गया और संसद का संसद का गठन किया गया गठन किया गया। तो दोस्तों यहाँ पर आपका क्या, आपका जो विकल्प हो जाएगा वह कौन सा सही हो जाएगा? तो आपका पहला विकल्प है जापान, तो जापान नहीं है। वर्ष 2008 में भूटान का संविधान लागू हुआ। इस संविधान के अनुसार शासक को राष्ट्राध्यक्ष बनाया गया और संसद का गठन किया गया। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका दूसरा विकल्प दे रखा है वह बिल्कुल सही हो जाएगा, भूटान। आपका जो तीसरा विकल्प दे रखा है मालदीव, तो मालदीव का भी बात नहीं करी गई है यहाँ पर, तो इसलिए ये विकल्प भी गलत हो जाएगा। जो आपका चौथा विकल्प दे रखा है सिंगापुर, तो ये विकल्प भी आपका बिल्कुल भी गलत हो जाएगा। तो जो आपका यहाँ पर सही उत्तर होगा, अगर आपका सही उत्तर जो हो जाएगा वह कौन सा होगा, जो आपका बी विकल्प दे रखा है वह बिल्कुल सही हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।